दोस्तों नमस्कार। दिल्ली जाग रही थी, गुवाहाटी भी जाग रहा था, लेकिन असम के ही लखीमपुर में सन्नाटा सड़कों पर पसरने लगा था क्योंकि धीरे धीरे रात शुरू हो चली थी। एक टेलीफोन की घंटी बजती है, एक दूसरा शख्स टेलीफोन पर बातचीत करने की शुरुआत करता है। उधर से आवाज आती है, ये कौन लोग हैं जो जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं? पता नहीं सर, ये कुछ अज्ञात लोग लगते हैं। अज्ञात लोग लगते हैं तो उस पूरी सड़क पर तो सीसीटीवी भी है। बिल्कुल है सर। तो फिर आपने जाना ये अज्ञात लोग कौन है? उसी का पता लगा रहे हैं। कौन है ये अज्ञात लोग? ये उपद्रवी हैं और ये किसी न किसी तरीके से लखीमपुर की शांति व्यवस्था को भंग करना चाहते हैं। तो फिर इस तरीके के नारे लगाने की क्या जरूरत है? और जिस लिहाज से इस वक्त असम के भीतर यात्रा Rahul Gandhi निकाल रहे हैं और खुद bjp की भी नजर असम को लेकर है, अध्यक्ष जेपी नड्डा भी तो यहां पर आए, लेकिन इस पूरी प्रक्रिया के भीतर शांति को बरतना होगा। जी सर, ये एक संवाद का छोटा सा हिस्सा है। कौन किससे बात कर रहा है, एक मैसेज इससे निकल कर आता है कि दरअसल जो Rahul Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा है उस पर 19 तारीख को रात में हमला हो गया। एक गाड़ी के शीशे तोड़ डाले गए, पत्थर से आगे वाले सीट पर सीधे हमला किया गया, जो पोस्टर बैनर थे उसको फाड़ दिया गया, दो तीन डंडे जो बस जा रही थी उस पर भी बरसा दिए गए और इन सब के बीच हल्की छिटपुट आवाज आ रही है। तो क्या यह हमला सिर्फ इस बात को लेकर है कि जो हो गया सो हो गया, या फिर यह हमला इस बात को लेकर है कि जो होने वाला है उससे पहले कि यह आहट है? क्योंकि राजनीतिक तौर पर यह देश चुनाव की दिशा में बढ़ चुका है और सभी को पता है कि इस वक्त bjp अपने पूरे राजनीतिक रंग में है, जहां पर उसके पास ऐसे ऐसे मुद्दे हैं जहां उसे लगने लगा है कि चुनावी जीत 2024 में न सिर्फ पक्की है बल्कि बहुत बड़े अंतर से bjp जीत जाएगी। और दूसरी तरफ विपक्ष अपने तौर पर सिवाय Rahul Gandhi की न्याय यात्रा के अलावे ऐसा कुछ नहीं कर रहा है जिससे यह लगे कि वह चुनाव में सक्रिय है। यानी इंडिया और उससे जुड़े हुए 28 राजनीतिक दल सभी टिके हुए हैं Rahul Gandhi की इसी न्याय यात्रा के इर्द गिर्द। तो जो असम के भीतर हलचल है और जागते हुए गुवाहाटी के भीतर धड़कनें बढ़ी हैं और दिल्ली से जो संवाद बन रहा है वो क्या बता रहा है इस दिशा में? क्या यह पहले दिन एफआईआर और दूसरे दिन इस तरीके से यात्रा पर अटैक?
और congress अपने तौर पर जब सीधा नाम भारतीय जनता पार्टी के युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं का नाम ले रही है और बोल रही है उन्होंने ही हमला किया और अब वो एफआईआर भी दर्ज कराएगी, तो क्या ये मैसेज है कि राजनीतिक तौर पर सत्ता में घबराहट है, या ये मैसेज है कि सत्ता डरती नहीं है और आपको डरना होगा? क्या वाकई ऐसी स्थिति है? और यहीं पर एक और सवाल खड़ा होता है, वो कौन से अटैक हैं जो राजनीतिक तौर पर Rahul Gandhi न सिर्फ नॉर्थ ईस्ट के सवाल को लेकर बल्कि सीधे इस वक्त प्रधानमंत्री मोदी की नीतियां और उनके गवर्नेंस को लेकर कर रहे हैं, और उसमें मोदी की गारंटी शब्द को ही उन्होंने खतरे की घंटी युवाओं के लिए बज चुकी है, इसे कैसे जोड़ दिया। और इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री मोदी जो चाहते थे जब वो मुख्यमंत्री थे, उस दौर के बाद प्रधानमंत्री बनने के बाद उन्होंने मुख्यमंत्री पद पर रहते हुए जिन आवाजों को उठाया कि इस देश के प्रधानमंत्री को ऐसा करना चाहिए, वह प्रधानमंत्री बनते ही कैसे बदल गए, इस बात का जिक्र भी Rahul Gandhi कर रहे हैं। तीन सवाल। पहला सवाल, Rahul Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के निशाने पर क्या इस वक्त सीधे प्रधानमंत्री मोदी हैं और इसको लेकर दिल्ली में घबराहट है? दूसरा सवाल, क्या bjp को अब यह समझ में आ गया है कि न्याय यात्रा के जरिए उठते हुए सवालों को रोका जाए, और उस रोकने की स्थिति में क्या ये हमले महत्वपूर्ण हैं? और तीसरा सवाल, क्या congress इस बात को समझ चुकी है या इंडिया इस बात को समझ चुका है कि राजनीतिक तौर पर आपको जमीनी मुद्दों को उठाना होगा, और इसीलिए सिर्फ यात्रा के साथ जुड़े मुद्दे ही नहीं बल्कि इस देश की राजनीति को और देश में लोगों को सीधे तौर पर प्रभावित करने वाले मुद्दों को उठाना Rahul Gandhi ने शुरू कर दिया है। हमें लगता है ये दो तीन चैप्टर एक एक करके आपके सामने आज खोले जाएं। उससे पहले एक वह वीडियो जो जारी हुआ और congress ने इसे जारी किया और बतलाया क्या कुछ हो रहा था, और एक वीडियो अपने तौर पर जो सीसीटीवी के कैमरे में भी कैद रहा। इन तमाम चीजों को देख लीजिए, एक तस्वीर साफ होगी कि आखिर लखीमपुर का महत्व है क्या, क्योंकि आपके जहन में किसान आंदोलन वक्त के लखीमपुर खीरी की याद ताजा हो गई होगी। वह उत्तर प्रदेश का हिस्सा, लेकिन इस वक्त जिक्र असम के लखीमपुर का है, और दोनों परिस्थितियों में आंदोलन चरम पर था। इस वक्त यात्रा शुरुआती दौर में है, लेकिन शुरुआत में ही राजनीति उसने गर्मा दी है। तो पहले इस उस हिस्से को देख लीजिए जो ये हमला रात के अंधेरे में हुआ।
दरअसल ये नॉर्थ लखीमपुर का इलाका है, सातवां दिन यात्रा का। और सामान्य तौर पर जब राजनीति धीरे धीरे चुनाव की दिशा में बढ़ रही हो और उस पर भी समूचा विपक्ष एकजुट नजर आने लगा हो और उस पूरे विपक्ष को लेकर Rahul Gandhi इस न्याय यात्रा से यह कहकर जुड़े कि हर किसी को विपक्ष में जो भी साथ है उसे जुड़ना चाहिए, तो मैसेज बहुत साफ है कि विपक्ष की समूची राजनीति और रणनीति इस यात्रा के आसरे चुनाव प्रचार पर निकल चुकी है। लेकिन अटैक का होना इस दिशा को बार-बार उठा रहा है कि क्या इस हमले के जरिए जो मुद्दे जमीनी तौर पर उठ रहे हैं उसको कहीं भटकाने की जरूरत है। गुवाहाटी में बैठे पत्रकार हों या लखीमपुर में बैठे हुए छोटे बड़े जो भी पत्रकार हों, जब उनसे बातचीत हुई और इस बात का जिक्र निकला, यह हमला क्या bjp करा सकती है? congress जिस बात का जिक्र कर रही है कि यह हमला भारतीय जनता पार्टी के युवा मोर्चा के लोगों ने हमला किया और पुलिस कह रही है अज्ञात उपद्रवी थे, तो उस दिशा में पत्रकारों की राय क्या है? पत्रकारों ने कहा राजनीतिक तौर पर स्थिति बहुत साफ है, लोगों के भीतर वहां से जुड़े मुद्दों को लेकर आक्रोश तो है, क्योंकि चाहे वो चाय बगान हो इस दौर में जो निजी हाथों में सौंपे जा रहे हैं, जो वहां के जनजातीय बेल्ट है, जो ब्लॉक है, उसमें से कुछ समुदायों को दिए गए विशेष दर्जे खत्म किए जा रहे हों, और इस दौर में सांप्रदायिक राजनीति के नाम पर जो लोगों पर हमले बढ़े हैं उसने एक बेचैनी तो पैदा की है, और राजनीतिक तौर पर उसे भुनाने का वक्त क्या यही है? इसको लेकर पत्रकारों के वहां की राय बहुत साफ है कि राजनीति में यह जरूरत होती है कि आप किस मुद्दे को उछालना चाहें।
तो क्या यह माना जाए कि फोन की घंटी गुवाहाटी से बज रही थी या फोन की घंटी दिल्ली से गुवाहाटी पहुंची थी या गुवाहाटी से लखीमपुर पहुंची थी? क्योंकि इसके भी दो एस्पेक्ट पत्रकारों के सामने उभर कर खुले तौर पर आए हैं, जो उनकी रिपोर्टों के जरिए भी है और सामान्य बातचीत में भी वो कहने से कतराते नहीं हैं कि किस तरीके की घटना पर बाकायदा पैनी नजर पुलिस प्रशासन की है। गुवाहाटी बहुत बारीकी के साथ इस पूरी यात्रा पर नजर रखे हुए है। मिनट टू मिनट की रिपोर्ट इस दौर में गुवाहाटी में पुलिस प्रशासन के पास पहुंचने का निर्देश दिया गया है और यह पूरी की पूरी रिपोर्ट अपने तौर पर दिल्ली की भी नजर इस पर है जो हो रहा है, क्योंकि bjp के अध्यक्ष जेपी नड्डा भी यहां से निकले और आज ही के दिन इस दौर में गृह मंत्री अमित शाह असम में ही मौजूद हैं, जो असम पुलिस की तारीफ कर रहे हैं, बता रहे हैं उन्होंने किस तरीके से घुसपैठ का सवाल हो या फिर उग्रवाद का सवाल हो, कैसे उसका सामना किया। तो क्या ये फोन की घंटी धीरे-धीरे निर्देश को पालन कर रही है या निर्देश के बाद की परिस्थिति को बता रही है? इस पर भी राय पत्रकारों की है, लेकिन वह थोड़ी बटी हुई है। कुछ का कहना है गुवाहाटी बहुत सक्रिय रहता है राजनीतिक तौर पर और उसकी नजर हर जिले पर है, तो नॉर्थ लखीमपुर इससे कैसे अछूता रहेगा। दूसरी बात है कि लखीमपुर में चार विधानसभा की सीटें आती हैं, तीन पर bjp का कब्जा है, एक पर एजीपी का कब्जा है। congress चारों जगहों पर दूसरे नंबर पर रही और सामान्य तौर पर भी सबसे बड़े विपक्षी पार्टी के तौर पर हो, और इससे पहले राजनीतिक सत्ता का मजा तो congress ने बाखूबी लिया है। लेकिन congress से निकलकर bjp में गए hemantbiswasharma जानते हैं कि दरअसल congress किस तरीके से मूव राजनीतिक तौर पर करती है, लेकिन उन्हें इस बात का अंदेशा नहीं है कि इस दौर में congress की अगुवाई Rahul Gandhi इस लिहाज से कर रहे हैं जहां पर तेवर में कमी नहीं आनी चाहिए, यानी एग्रेशन जो है वो सड़क पर नजर आना चाहिए, और इसीलिए समानांतर तौर पर वह दिल्ली पर भी सीधे हमला करने से चूक नहीं रहे हैं। तो दो बातें हैं, एक असम के सवाल, नॉर्थ ईस्ट का सवाल, दूसरा दिल्ली को कटघरे में खड़ा करने का सवाल। इन दोनों पर अगर पैनी नजर गुवाहाटी और दिल्ली की है और जो हमला हुआ उसमें उस हमले के वीडियो के भीतर लगते हुए नारे हों या शोर शराबा हो, पत्थर फेंका जाना हो, डंडे बरसाए जा रहे हो, इसकी आवाज हो, सब कुछ आ गया, लेकिन उसके बावजूद भी कोई एफआईआर उस तरीके से दर्ज क्यों नहीं की गई और पुलिस इंतजार कर रही है कि congress इस पर एफआईआर दर्ज कराएगी। congress ने भी कहा रोबोस्ट एफआईआर दर्ज कराएंगे। चलते फिरते हुए हमें अब जानकारी देनी है, हम जरूर दे देंगे, लेकिन यात्रा रुकेगी नहीं, थमेगी नहीं। यहीं पर असल सवाल है कि क्या इस हमले को भी congress समझ चुकी है कि हमले को उतना मत उभारिए जिससे मुद्दा हमला बन जाए और राजनीतिक तौर की परिस्थितियों के साथ मुद्दों को जोड़ते चले जाइए। तो वो कौन से मुद्दे हैं जो इस वक्त दिल्ली को भी परेशान कर रहे हैं? और उन मुद्दों की फहरिस्त में Rahul Gandhi बाकायदा जिन बातों का जिक्र कर रहे हैं उसमें एक तो मोदी की गारंटी सीधे तौर पर यह कहकर खारिज कर रहे हैं कि जिस देश के भीतर हर तीसरा युवा बेरोजगार है और रेलवे ने जो 5000 के लगभग वैकेंसी निकाली, जबकि रेलवे में लगभग सवा दो लाख पद रिक्त पड़े हैं, तो क्या धीरे-धीरे निजी हाथों में सौंप कर ऐसी परिस्थिति इस देश में बनाई जा रही है जहां पे रोजगार मिले ही नहीं? तो क्या इस मुद्दे पर Rahul Gandhi का खड़ा होना इससे बेचैनी है? जी नहीं, बेचैनी इससे नहीं है। बेचैनी इस बात को लेकर है कि दरअसल इस दौर में वह मुद्दे Rahul Gandhi अब उभारना चाह रहे हैं जो दिल्ली की सत्ता के गवर्नेंस पर जाकर टिक जाए। और इसमें सबसे बड़ा मुद्दा यही है कि Rahul Gandhi ने दरअसल जो National Institute of Public Finance and Policy का पेपर है, जिसमें टैक्स रेवेन्यू राज्यों को कितना मिलता है उसका भी जिक्र है। और जब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे और उससे पहले जब वो मुख्यमंत्री थे गुजरात के, तो गुजरात के मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने जिन सवालों को उठाया, अब उन सवालों को उठाने की जरूरत Rahul Gandhi को लगने लगी है, इसको उठाने की जरूरत है। यहां पर दो तीन बातें समझ लीजिए। यह चुनाव इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि 2024 के बाद की स्थितियों को लेकर न सिर्फ congress बल्कि विपक्ष के भीतर भी एक सहमति बन गई है कि अगर 2024 का चुनाव 2019 की तर्ज पर या उससे आगे निकलकर bjp जीत जाती है तो उनकी अपनी राजनीतिक जमीन तो दूर, उनकी आवाज को भी चुनावी जीत हार के आईने में तोला जाएगा और उनके मुद्दे कोई मायने रखेंगे नहीं। तो इसीलिए अब एक-एक करके सारे मुद्दों को उठा डालिए। दूसरी तरफ bjp के सामने सवाल है, ऐसा लग तो रहा है कि वह जीत जाएगी और शायद बुलंदी के साथ जीतेगी, लेकिन अगर ये जीत की बात का असर लोगों के भीतर भी समा गया कि bjp तो जीत ही रही है, तो फिर वोट देने लोग क्यों निकलेंगे? तो इस तरीके से एक टकराव की राजनीति की जमीन लगातार बनी रहनी चाहिए। तो क्या रणनीति का यह हिस्सा है? यह भी एक सवाल है। अब सवाल यह है वो कौन सा मुद्दा है जो दिल्ली को परेशान कर रहा है, क्योंकि 2013 में जब फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन बनाया गया, उस दौर में प्रधानमंत्री पद के दावेदार को संघ और bjp ने गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर मुहर लगा दी थी।
उसके वक्त उस दौर में सीएम नरेंद्र मोदी खुले तौर पर कह रहे थे कि टैक्सों से जो कमाई होती है सेंटर की, उसमें कम से कम 50 फीसदी हिस्सा तो राज्यों का होना चाहिए, मुख्यमंत्रियों का होना चाहिए, क्योंकि फेडरल सिस्टम है इस देश के भीतर में। और इस दबाव में उस दौर में जो फाइनेंस कमीशन था जो 2013 में बना और 2014-15 में जो उसकी रिपोर्ट निकल कर आई, इसका असर यह हुआ कि 32 परसेंट इससे पहले राज्यों के हक में था, वह एक झटके में बढ़कर 42 परसेंट आ गया। जाहिर तौर पर प्रधानमंत्री मोदी बन चुके थे, सीएम के दौर पे उन्होंने 50 परसेंट की मांग की थी और यहां 10 परसेंट सीधे फाइनेंस कमीशन ने बढ़ा दिया। लेकिन क्या उसको लागू किया गया या उससे हटकर परिस्थिति आ गई, यही वो सवाल है जो Rahul Gandhi अब उठा रहे हैं और कह रहे हैं कि दरअसल आज की तारीख में वो 42 परसेंट को 50 परसेंट तो हो जाना चाहिए था और फेडरल स्ट्रक्चर का जिक्र है, फिर जीएसटी भी लागू हो गई। लेकिन हुआ यह कि जीएसटी से पहले जो कमाई राज्यों की थी वह जीएसटी के लागू होने के बाद कम हो गई। जो राज्यों के टैक्स देने की जो बात थी वह भी आज की तारीख में 33 परसेंट पे आ गई है। तो इसका मतलब बहुत साफ है कि केंद्र समूची पूंजी या तो अपने हाथ में रखना चाहता है या राज्यों को भी चाहता है कि वह केंद्र पर निर्भर हो जाएं। तमाम राज्यों के भीतर यह हो सकता है बड़ा सवाल होने लगा है और तमाम राज्य केंद्र से जब पैसा मांगते हैं तो एक क्षण के लिए सोचिए स्थिति क्या है। और जनता के ऊपर भी इसी दौर में सेस और सरचार्ज जो था वह भी बढ़ा दिया गया। तो ये आर्थिक मुद्दों पर नजर लोगों की जाए और इस पर तमाम राजनीतिक दल एक साथ एकजुट होकर खड़े हो जाएं, इस दिशा में अब पहल शुरू हुई है। और अगर ये यात्रा धीरे धीरे निकलते हुए इन मुद्दों पर खड़े होकर जनता को सचेत करने की स्थिति में आ गई, सूचना के तौर पर भी, और सीधा संवाद जनता से बनता चला गया, तो यह मुश्किल हालात चुनाव के वक्त तो होंगे, लोगों के भीतर यह सवाल होंगे। तो इसलिए क्या इस मुद्दे में हमला भी जोड़ दिया जाता है, अटैक भी होता है, हो सकता है या नहीं हो सकता, ये राजनीति करने वाले जाने। लेकिन बतौर जर्नलिस्ट इस बात की जरूरत होती है कि उन मुद्दों को दफन किया जाए जिन मुद्दों से हमारी राजनीति पर असर पड़ता है। यह हमेशा से सत्ता चाहती है। लेकिन देखिए, जो जानकारी निकल कर आई कि जीएसटी जब लागू नहीं था और जीएसटी जब लागू था, दोनों के बीच में कितना अंतर आ गया। मसलन बिहार को जीएसटी जब लागू नहीं था उस वक्त जो टैक्स रेवेन्यू था वो 9.8 परसेंट था, जीएसटी लागू होने के बाद घटकर वो 8.35 परसेंट हो गया। उत्तर प्रदेश को 7.62 परसेंट था, वो घटकर 6.89 परसेंट हो गया। झारखंड का 7.2 परसेंट था, वो घटकर 6.47 परसेंट हो गया।
उड़ीसा का 7.13 परसेंट था, वो घटकर 6.17 परसेंट हो गया। मध्य प्रदेश का 7.09 परसेंट था, वो घटकर 5.6 परसेंट हो गया। छत्तीसगढ़ का 7.1 परसेंट था, वो घटकर 6.1 परसेंट हो गया। वेस्ट बंगाल का 5.4 परसेंट था, वो घटकर 4.61 परसेंट हो गया। कर्नाटक का 5.3 परसेंट था, वो घटकर 4.24 परसेंट हो गया। गुजरात का 5.05 परसेंट था, वो घटकर 3.94 परसेंट हो गया। इस फेरिस्त में जब देखना शुरू कीजिएगा तो राज्यों के ऊपर कितना कर्ज है या आरबीआई से उन्हें कर्ज लेने की जरूरत क्यों बार-बार पड़ती है और वो केंद्र के सामने गुहार लगाने, पैसे की मांग करने क्यों आते हैं, तो एक फेडरल सिस्टम को ही एक लचर अवस्था में लाकर केंद्र ने अपनी धाक बढ़ा ली और अपना से उन्होंने बड़ा कर लिया। यह तो एक पहली स्थिति है। इसमें दूसरी सवाल जनता के भीतर का था, जो सेस और ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू था वो कैसे बढ़ गया, जो सरचार्ज लगाया जाता था 2015 में वो 13.49 परसेंट था, आज की तारीख में 2023 का आंकड़ा बतलाता है 17.37 है। ये सेस और सरचार्ज सबसे ज्यादा कोविड काल के तुरंत बाद लगा था 2021 में, जो सबसे ज्यादा 20.48 परसेंट तक चला गया था। जनता पर भी दबाव, राज्यों पर भी दबाव, केंद्र की अपनी आर्थिक स्थिति मजबूत रहे और उसे कोई परेशानी ना हो, इस दिशा में भी बढ़ते हुए कदम। तो यहां पर एक सवाल इस बात को लेकर है, क्या वाकई जिसका जिक्र लगातार हो रहा है कि देश की इकोनॉमी केंद्र अपने हाथ में इस तरीके से रखना चाहता है जहां पर इस देश के पब्लिक सेक्टर भी प्राइवेट सेक्टर में चले जाएं, जिसका जिक्र बार-बार हो रहा है कि एक दो मित्रों को कौड़ियों के मोल दे दिया जाता है। दूसरी स्थिति, फेडरल स्ट्रक्चर के दायरे में जो जो सवाल आते थे उनको भी इधर से उधर ले आया जाए। जब इन तमाम चीजों का अध्ययन आप समझ रहे हैं और इसको जो Rahul Gandhi अब एक एक करके उठा रहे हैं, उन्होंने बेरोजगारी से भी जोड़कर उठाया, लेकिन दोबारा लौटिए उस परिस्थिति में, क्या ये न्याय यात्रा जो दिल्ली को भी पता है कि चुनाव आयोग के नोटिफिकेशन के वक्त भी ये न्याय यात्रा चल रही होगी, यानी इस देश में जब सारी गवर्नेंस इलेक्शन कमीशन के हाथ में होगी और चुनाव का ऐलान, तारीखों का ऐलान हो चुका होगा, जो मार्च 5 या 10 के बीच में किसी दिन भी होना है, उस वक्त भी यह यात्रा गुजर रही होगी, तो यह चुनावी रैली में तब्दील हो चुकी होगी और चुनावी मुद्दे इसी के आसरे उठ रहे होंगे। और उससे पहले इस देश में जितनी योजनाओं का ऐलान करना है करते चले जाइए, और यही हो भी रहा है। प्रधानमंत्री प्रांत दर प्रांत, मंदिर दर मंदिर और उस राज्यों के भीतर जो भी पैसा दे रहे हैं, यहां तक कि अब तो स्थिति यह भी है कि अभी से ऐलान हो गया कि इधर प्राण प्रतिष्ठा होगी, उसके बाद प्रधानमंत्री बुलंदशहर में नजर आएंगे उत्तर प्रदेश में, वहां पर बहुत सारी योजनाओं का ऐलान और वहां पर हजारों करोड़ की योजना।
ये सारी प्रक्रिया एक तरफ है और दूसरी तरफ इन्हीं आर्थिक मुद्दों से जुड़े हुए लोगों से जुड़े सवाल हैं जो इस देश की गरीबी से भी जुड़ गए हैं। तो आखिर के तीन सबसे बड़े सवाल। पहला सवाल, क्या आर्थिक परिस्थिति इस देश के भीतर में चुनावी मुद्दा ना बने, इस दिशा में सत्ता सक्रिय हो चली है? इससे लगा हुआ सवाल है, क्या आर्थिक इस देश का मुद्दा बन जाए जो लोगों की जरूरत भूख से, रोजी रोटी से, महंगाई से, रोजगार सबसे जुड़ी हुई है, वह मुद्दा बन जाए, इस दिशा में न्याय यात्रा प्रभावी हो रही है? यह पहला सवाल है। दूसरा सवाल, क्या इस न्याय यात्रा के जरिए समूचे विपक्ष की राजनीति ही चुनावी तौर पर जो नजर आएगी बिहार में जब यह न्याय यात्रा पहुंचेगी, तब अगर आरजेडी और जेडीयू यानी तेजस्वी और नीतीश साथ चल पड़ते हैं, उसके बाद ममता बनर्जी साथ चल पड़ती हैं, उसके बाद हेमंत सोरेन साथ चल पड़ते हैं, उसके बाद अखिलेश यादव साथ उत्तर प्रदेश में चल पड़ते हैं, वहां आरएलडी भी है, वह भी साथ चलेगी। ये तमाम प्रांतों से जाती हुई राजनीति पहली बार भारत की राजनीति में एक चलता हुआ मैसेज होगा जिसमें रैली करने की जरूरत नहीं है, बल्कि अपने आप में एक चलती हुई रैली है जो राजनीति को प्रभावित करेगी और मुद्दे उसी आसरे बने। यह दूसरा बड़ा सवाल है। और यहीं पर तीसरा सवाल आता है जो असम में पहले दिन एफआईआर, दूसरे दिन अटैक के जरिए उभरा और राजनीतिक तौर पर इन्हीं बातों का उभार बहुत तेजी से हो और फोन की घंटियां, सीसीटीवी का कैमरा और पुलिस प्रशासन की पहल क्या इसीलिए तेज और तीखी हो चली है जो राजनीति को सत्तानुकूल कर दे और राजनीति से उठने वाले मुद्दों को दफन कर दे, उस पर इस तरह की घटनाओं की रेड कारपेट को डाल दिया जाए, क्या ऐसी परिस्थिति है? ये तमाम सवाल इस यात्रा के जरिए और अटैक के बाद सामने आकर खड़े हो चले हैं। इंतजार तो इस बात का है कि जिन सत्रह जिलों से असम में आठ दिनों के भीतर पूरी यात्रा निर्धारित की गई, अभी उसमें भी पांच दिन बचे हुए हैं और खेल असम में ही होना है, क्योंकि इसके बाद बिहार में bjp नहीं है, बंगाल में bjp नहीं है, झारखंड में bjp नहीं है, उड़ीसा में bjp नहीं है, वह यूपी में है। और यूपी की राजनीति के भीतर में इस दौर में अयोध्या धुरी बन चुका है। तो क्या अगर उस धुरी को इस यात्रा के जरिए विपक्ष ने डिगा दिया तब क्या होगा? यही सवाल bjp और सत्ता को सबसे ज्यादा परेशान किए हुए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।